सर्दियों में जब फूलों की बात चले और फूलों के राजा गुलाब की बात ना हो, ऐसा कहीं हो सकता है भला? देसी गुलाब की तो बात ही निराली है, जितना देखने में सुंदर उतना ही खुशबू में भी। ढेरों ब्लूमिंग्स लेने के लिए जब प्लांट्स में कलियां आने लगें तब प्लांट्स को एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है। इसीलिए मैंने अपने प्लांट को गमले की मिट्टी को अच्छी तरह से गुड़ाई करके भुरभुरी कर दी है। देखिए, प्लांट के चारों तरफ अच्छी तरह से गुड़ाई कर लेने के बाद इसमें उगाए खरपतवार को हटाना बहुत ज़रूरी है, जो कि एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स सक करते हैं। गमले के चारों तरफ गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है। साथ ही सूखे पत्तों और सूखे फूलों को गमले से हटा देना बहुत ज़रूरी है। अब मैं यूज़ करने जा रही हूँ नर्सरी वाले भैया का सुझाया हुआ rose care fertilizer मिक्स। अब देखते हैं कि ये क्या कमाल दिखाता है। फिलहाल तो ये एक कंप्लीट बायो हार्मोनल मिक्स है जिसमें ढेर सारे विटामिन्स और माइक्रो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जो प्लांट को हेल्दी ग्रोथ और हैवी ब्लूमिंग के लिए चाहिए। पैक के पीछे फिलहाल तो सारी डिटेल्स दी हुई हैं, प्लांट की रिगार्डिंग से कितना यूज़ करना है एक्सेट्रा। मेरे प्लांट्स तीन साल पुराने हैं, इसलिए मैं पर प्लांट लगभग चार से छः स्पून मिक्स का यूज़ कर रही हूँ। इसे मैंने पौधों की मेन जड़ से दूर गमले के दो किनारों पर अच्छी तरह से गुड़ाई किए हुए मिट्टी को हटाने के बाद इनको दिया हुआ है। याद रखिए, इसे पौधे की मेन जड़ से दूर ही रखना है। किनारे किनारे पे आप एक दो स्पून मिक्स का यूज़ करने के बाद मिट्टी से उसे अच्छी तरह से ढक दीजिए और उसके बाद पौधे को भरपूर पानी दीजिए। देखते हैं कि ये क्या गुल खिलाता है। लगभग दस दिनों के बाद मेरा प्लांट भरपूर कलियों से भर गया है और बेहद ही सुंदर फूल आने शुरू हो गए हैं। अगर आपको मेरा प्रयास जरा भी पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और अपने प्यारे सुझाव को मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। Thanks for watching.